नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारतीय नौसेना के लिए एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी और साथ में इम्पोर्टेंट खबर सामने निकल करके आई है, जिसके अनुसार अब फाइनली एक लंबे समय के इंतजार के बाद में भारतीय नौसेना को भारत में ही निर्मित अब तक का सबसे ज़्यादा बड़ा हथियार मिलने वाला है, क्योंकि हमारे पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर को अब जल्द ही भारतीय नौसेना के बेड़े के अंदर एक्टिव कर दिया जाएगा। रिपोर्ट्स के अनुसार 2 सितंबर को पीएम मोदी जी सीएसएल जेटी में एक बड़ी सेरेमनी के दौरान में INS Vikrant को भारतीय नौसेना के बेड़े के अंदर में कमीशन कर देंगे, जहां पर माना जा रहा है कि इस सेरेमनी में लगभग 2000 के आसपास जो लोग हैं वे उपस्थित रह सकते हैं। तो अगर आप हमारे INS Vikrant की बात करते हैं तो हमारा INS Vikrant हमारे डिफेंस कॉम्प्लेक्स के लिए एक काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल अचीवमेंट है, जिसके लिए एक समय पर रूस ने भी भारत को INS Vikrant के लिए खास तरह का जो स्टील होता है उसको देने से मना कर दिया था। तो ऐसे में भारत के समय उस समय ये सबसे बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका था, जिसके अंतर्गत हमको कम से कम समय में INS Vikrant के लिए जो खास तरह का स्टील होता है उसको तैयार करना था, क्योंकि अगर हम यहाँ पर लेट होते तो INS Vikrant में लगातार डिले होता रहता। तो ऐसे में डीआरडीओ ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और काफ़ी ज़्यादा कम समय में डीआरडीओ ने जो उस तरह का खास स्टील होता है उसको तैयार करके पूरी दुनिया को अपना जो लोहा है वो भी यहाँ पर मनवा दिया था। तो ऐसे में आप ये भी कह सकते हैं कि उस समय भारत के लिए ये जो चैलेंज खड़ा हुआ था तो ये हमारे लिए एक अचीवमेंट का काम भी करता है, क्योंकि आज की तारीख में भारत अब उस स्टील के लिए रशिया के ऊपर निर्भर नहीं है। इसके बाद में बोइंग ने भी भारत को एक और ऑफर दिया है कि अगर IndianNavy अपने टेंडर में एफ ए एटीन के ब्लॉक थ्री वेरिएंट को सिलेक्ट करती है तो ऐसे में बोइंग लगभग हर महीने भारत को दो एफ ए एटीन डिलीवर करने में सक्षम है। यानी कि अगर आप IndianNavy के टेंडर की बात करते हैं तो हमको लगभग माना जाता है कि 26 फाइटर जेट INS Vikrant के लिए प्रोक्योर करने हैं, जिसके अंतर्गत इसकी एयर विंग को खड़ा किया जाएगा। तो ऐसे में आप मान करके चल सकते हैं कि बोइंग लगभग एक साल के अंदर ये जो 26 एयरक्राफ्ट है इनको भारत को डिलीवर कर सकती है, जिससे कि भारतीय नौसेना के लिए यहाँ पर थोड़ी सी आसानी ये रहेगी कि जल्द से जल्द INS Vikrant की जो एयर विंग है उसको तैयार किया जा सकता होगा। इसके बाद में बोइंग ने भारत को ये भी ऑफर दिया है कि अगर हम एफ ए एटीन के ब्लॉक थ्री वेरिएंट को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो भारत चाहे तो उसमें जो अपने स्वदेशी वेपन्स है उनका भी इस्तेमाल कर सकता होगा। और अगर आप इसी टेंडर में मौजूद राफेल एम को देखते हैं तो फ्रांस ने भारत को अभी के लिए ऐसा कोई भी ऑफर नहीं दिया है। साथ में F A eighteen block three की जो कॉस्ट है वो भी राफेल से कहीं ज़्यादा कम है। साथ ही साथ अगर आप F A eighteen block three की कैपेबिलिटीज़ को देखते हैं तो आप सब देखेंगे कि परफॉर्मेंस के हिसाब से जो राफेल का एम वेरिएंट है तो उसको ये डेफिनेटली मैच करता है और साथ में आप सबको कुछ मामलों में ये उससे थोड़ा सा आगे देखने को मिलेगा, क्योंकि इसके जो विंग्स हैं वे भी फोल्डेबल है, जिससे कि इसको बड़ी आसानी से INS Vikrant की जो लिफ्ट है उसके ऊपर भी यहाँ पर खड़ा किया जा सकता है। और INS Vikrant की जो लिफ्ट है तो उसकी लेंथ को लगभग 11 मीटर के आसपास का बताया जाता है। तो ऐसे में बड़ी आसानी से इसका जो विंग स्पैन है वो वहाँ पर कवर किया जा सकता है। इसके बाद में अगर आप देखेंगे कि इसकी एयर विंग और साथ में पूरे एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ में भारत को बड़ी आसानी से इसका जो बिल है वो पाँच से लेकर के छः बिलियन यूएस डॉलर के आसपास का पड़ने वाला है। क्योंकि अगर आप अकेले INS Vikrant की कॉस्ट की बात करते हैं तो वो लगभग बीस हज़ार करोड़ यानी कि रफली आप कह सकते हैं कि तीन बिलियन यूएस डॉलर के आसपास की बताई जाती है। इसके बाद में अगर हम इसकी एयर विंग को भी खरीदते हैं तो उसकी भी जो कॉस्ट है वो आप सबको तीन बिलियन यूएस डॉलर के आसपास की देखने को मिल सकती है। और ये जो अमाउंट है ये एक मिनिमम अमाउंट है, तो बड़ी आसानी से इसकी जो कॉस्ट है वो छः बिलियन यूएस डॉलर तक जाएगी। लेकिन दोस्तों भारत ने इसमें जो अपनी मेहनत और साथ में पैसा इन्वेस्ट किया है तो ऐसे में भारत को अब फल भी मिला है, क्योंकि आज की तारीख में भारत के पास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो चुका है, जिसके अंतर्गत हमारा जो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड है, तो अगर हम INS Vikrant क्लास के एक और एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाना चाहते हैं तो उसको हम केवल पाँच साल के अंदर तैयार कर सकते हैं। इसके बाद में आज की तारीख में सीएसएल इतना कैपेबल हो चुका है कि वे चाहे तो एक सुपर कैरियर जिसका डिस्प्लेसमेंट पैंसठ हज़ार से लेकर के सेवेंटी थाउजेंड टन तक हो सकता है, उसको बनाने में भी सक्षम है। तो दोस्तों इस सबको लेकर के आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।